सब्सक्राइब कीजे स्मार्टफॉन की चैनल को और बेल आइकन को दबाईए सबसे पहले लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए हलो दोस्तो स्मार्टफॉन की चैनल में मैं आपका करता हूँ फ्रेंड्स स्वागत आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि IRCTC की जो नई वेबसाइट है उसमें हम train ticket कैसे book कर सकते हैं यह हाली दिनों में launch की गई वेबसाइट है और फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले आपको वीडियो आई पसंद तो like करना और अभी तक आपने smartphone की चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार प्लीज यार सब्सक्राइब कर देना तो बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं जैसे पहले आपको www.irctc.co.in इस URL के जरीए इस page पे आजाना है आपको जैसे ही आप इस page पे आजाएंगे आप जिस station से जाना चाहते हैं जैसे कि from तो मुझे जाना है निज्जामुदीन से तो मुझे निज्जामुदीन का station code मालूम है तो and zm वो जरा hang हो रहा है दोस्तो जिस station से चलना चाहते हैं वो आप डाल जाने के बाद आपको जिस station तक जाना है वो डाल दीजिए जैसे कि मुझे जाना है मिरज जैसे ही आप जिस station तक जाना चाहते हैं वो डाल देने के बाद आपको date डालनी होगी जिस दिन आप journey करना चाहते हैं तो मैं journey करना चाहते हूँ 10 जुलाई को तो आप ही date डाल देते हैं जैसे कि मैंने date डाल दिये अब आपको find train पे click करना होगा जिस station से मुझे चलना था और जिस station तक जाना था वहाँ दो ही train जाने वाली है तो आप इसमें से कोई एक train की ticket book कर लेते हैं जिस train से भी जाना चाहते हैं उसका आप class चुन लीजे class में आप किसमें जाना चाहते हैं जैसे कि इसमें फॉर्स्टेशी लगा है मुझे फॉर्स्टेशी से नहीं sleeper class से जाना है और check availability fair पे click कर दीजे उसके बाद जैसे ही हम इसे click कर देंगे तो देख सकते हैं यहां seat available दिखा रहा है यहां हम book now पे click कर देते हैं इसके बाद IRCTC का username और password डालना होगा login हो चुका हूँ देख सकते हैं passenger detail अब आपको भरनी है इसके बाद जो है आपको name डाल देना है name डालने के बाद आपको age डालनी है फिर आपको gender choose कर लेना है यदि आपके साथ और कोई जाना जाता है तो add passenger पर click कर दीजिए उसके बाद आप उसका name gender और age डाल दीजिए इसी तरह छे लोगों का आप name बर सकते हैं आपके साथ कोई 5 साल से छोटा बच्चा जा रहा है तो उसका name gender और age बर सकते हैं उसके बाद आपको जो है नीचे आके आपको capture डालना है capture डालने के बाद आपको continue booking पर click करना है आप second stage पर आजाएंगे review booking जो है आपको check कर लेना है कि आप जिस station से जहां तक जाना चाते हैं वो सही डाला है जो आपके साथ जा रहा है उसका name वेगरा सही है के नहीं और उसके बाद आपको fair देख लेना है कि मतलब कितने पैसे लग रहे हैं आपको जाने के देख लेने के बाद आपको continue booking पर click करना है फिर आपको payment करनी है यह third step है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ payment करने के बहुत सारे options हैं जिससे आप चाहिए आप उससे payment कर सकते हैं फिलाल जो है credit, debit card, net banking और wallet powered by paytm मैं उससे payment कर रहा हूँ लिख सकते हैं दोस्तों next page open हो रहा है इस page में आपको credit card, debit card और net banking के थुरू payment करनी है जैसी आप payment कर देंगे तो आपको e-ticket मिल जाएगी जिसमें की आपका PNR नंबर भी होगा उस e-ticket के जरीए आप train में सफर कर सकते हैं आशा है दोस्तों आपको आईोगी वीडियो पसंद वीडियो पसंद तो लाइक कीजे नहीं आई पसंद तो डिसलाइक कीजे इस वीडियो से लिडिि आपके कोई भी हो सवाल वीडियो के नीचे जाएगा कमेंट कीजेगा उन कमेंट का मेरे प्रप्लाय जरूर दूंगा फ्रेंट्स अभी तक आपने स्मार्ट फॉन की चैनल को सब्सक्राइब किया है तो यार प्लीज यार सब्सक्राइब कर देना साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाने लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के ले फ्रेंट्स और होस्त के तो फ्रेंट्स वीडियो को शेयर जरूर कीजेगा आज की वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए धंज्याएब